Welcome to next exam. आज है 12 दिसंबर 2022 और 12 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिक्षुता मेला कब आयोजित किया जाएगा? तो आज यानी कि 12 दिसंबर को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिक्षुता मेला आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये भारत के एक सौ सत्तानवे जिलों में आयोजित किया जाएगा। इसमें अलग-अलग कंपनियां पार्टिसिपेट करेंगी और फिफ्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के और आईटीआई के स्टूडेंट्स भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें क्या है, स्टूडेंट्स को और कंपनियों को एक साथ लाना है। इसका मेन पर्पज है स्टूडेंट्स को और कंपनियों को दोनों को एक प्लेटफॉर्म पे लाना। तो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिक्षुता मेला आज यानी कि 12 दिसंबर को आयोजित किया जाएगा। अच्छा, 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया गया। 1 दिसंबर को ही बीएसएफ का स्थापना दिवस मनाया गया। 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया गया। 2 दिसंबर को ही विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया गया। गुलामी के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी 2 दिसंबर को मनाया गया। 3 दिसंबर को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया गया और अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस भी 4 दिसंबर को मनाया गया। 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया गया। 6 दिसंबर को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 66वीं पुण्यतिथि मनाई गई। 7 दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया गया। 8 दिसंबर को सार्क चार्टर दिवस मनाया गया। 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस और नरसंहार की रोकथाम और पीड़ितों के स्मरणोत्सव का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया गया। तो दिसंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने एनडीडीबी के प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो अभी केंद्र सरकार ने एनडीडीबी यानी कि नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में मीनेश सी शाह को अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं मीनेश सी शाह और इन्हीं को नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। अब नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, इसकी स्थापना कब हुई? 1965 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गुजरात के आनंद ज़िले में है और इसके प्रेजेंट टाइम पे अब चेयरमैन यही बन गए हैं, मीनेश सी शाह। अच्छा, बी ट्वेंटी इंडिया का अध्यक्ष एन चंद्रशेखरन को नियुक्त किया गया। टीटीएफआई की पहली महिला अध्यक्ष मेघना अहलावत चुनी गई। नाबार्ड के नए अध्यक्ष के रूप में साजी केबी को नियुक्त किया गया। भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड के सीएमडी के बी सुरेश कुमार बने हैं। राष्ट्रीय जैव विविधता आयोग का अध्यक्ष सी अचलेंद्र रेड्डी को नियुक्त किया गया। प्रीति सूदन को संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया। लक्ष्मी वेंकटेश को आईएनटीयूसी कर्नाटक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया। सेबी ने सुंदरमण राममूर्ति को पीएससी का नया एमडी एंड सीईओ घोषित किया है। अरुण गोयल को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का नया चुनाव आयुक्त बनाया गया है। आईओए की एथलीट कमीशन का अध्यक्ष मैरी कॉम को चुना गया। गुजरात क्रिकेट संघ का नया अध्यक्ष धनराज परिमल नाथवानी को चुना गया और सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से उमा शर्मा को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सिडनी मैकलॉगलिन और किसने world athlete of the year 2022 award जीता है? तो अमेरिका की हैं सिडनी मैकलॉगलिन और स्वीडन की हैं मोंडो डुप्लांटिस। इन दोनों ने 2022 का world athlete of the year award जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं अमेरिका की बाधा दौड़ की एथलीट सिडनी मैकलॉगलिन और स्वीडन की मोंडो डुप्लांटिस। इन दोनों ने 2022 का athlete of the year award जीता है। अच्छा, अवनी लेखरा को para sports person of the year का पुरस्कार मिला। गांधी मंडेला पुरस्कार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया। अजीत अंजुम और आरफा खानम शेरवानी को कुलदीप नैयर पत्रकारिता सम्मान मिला है। फ्रांसीसी सरकार के द्वारा अरुणा साईराम को सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। प्रसिद्ध मलयालम उपन्यासकार ए सेतु माधवन को एजुथाचन पुरस्कार के लिए चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा विश्व कप 2022 की ट्रॉफी का अनावरण किसके द्वारा किया जाएगा? तो दीपिका पादुकोण इस बार फीफा वर्ल्ड कप की ट्रॉफी का अनावरण करेंगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। फीफा वर्ल्ड कप ये कहां पे हो रहा है? कतर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली एमसीडी की पहली ट्रांसजेंडर पार्षद कौन बनी है? तो बॉबी किन्नर, ये दिल्ली एमसीडी की पहली ट्रांसजेंडर पार्षद बनी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं बॉबी किन्नर और ये सुल्तानपुरी ए वार्ड से दिल्ली एमसीडी की पहली ट्रांसजेंडर पार्षद बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में 24 घंटे की अल्ट्रा मैराथन में air warrior corporal Amar Singh Devanda ने छठा स्थान हासिल किया है? तो ये जो अल्ट्रा मैराथन है ये ताइवान में हुई है और यहीं पे air warrior corporal Amar Singh Devanda ने छठा स्थान हासिल किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ताइवान, तो ये है मैप में ताइवान। ताइवान की कैपिटल क्या है? ताइपे। ताइवान की करेंसी क्या है? New Taiwan dollar. और ताइवान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? साई इंग वेन. कौन है? Tsai Ing Wen. Next question है, हाल ही में किस देश में जीवाणु संक्रमण स्ट्रेप ए से बच्चों की मृत्यु दर्ज की गई? तो स्ट्रेप ए ये एक बैक्टीरियल संक्रमण है, इससे अभी यूके में बच्चों की मौत दर्ज की गई है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब यूके, तो ये है मैप में यूके। यूके की कैपिटल क्या है? लंदन। यूके की करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। और यूके के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? ऋषि सुनक। अच्छा, जागृति यादव एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी। यूके ने अमीरों के लिए कर में कटौती के प्रस्ताव को रद्द कर दिया। लंदन में दादा भाई नौरोजी के घर को ब्लू प्लैंक सम्मान मिला है। और क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटीज इंडेक्स 2023 में लंदन टॉप पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने climate investment opportunity in India's cooling sector report जारी की? तो ये वर्ल्ड बैंक ने जारी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। केरल सरकार के साथ साझेदारी में climate investment opportunity in India's cooling sector report World Bank ने जारी की है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भारत जल्द ही दुनिया के उन पहले स्थानों में शामिल हो जाएगा जहाँ गर्म हवाएँ मानव के जीवित रहने के स्तर को पार कर सकती हैं। अब ये रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक ने जारी की है। तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई? 1944 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और वर्ल्ड बैंक के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? डेविड मालपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश भर में 15 अगस्त 2023 तक कितने खेलो इंडिया केंद्र खोले जाएँगे? तो हमारे युवा मामलों के मंत्री हैं अनुराग ठाकुर। इन्होंने घोषणा की है कि पूरे देश में 15 अगस्त 2023 तक 1000 खेलो इंडिया केंद्र खोले जाएँगे। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, जिसमें से सात सौ तिहत्तर खेलो इंडिया केंद्रों की मंजूरी अब तक केंद्र सरकार से मिल चुकी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने किस देश के मौद्रिक प्राधिकरण के साथ मुद्रा अदला बदली के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी आरबीआई ने मालदीव के मौद्रिक प्राधिकरण के साथ मुद्रा अदला बदली के समझौते पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मालदीव, तो ये है मैप में मालदीव। मालदीव की कैपिटल क्या है? माले। मालदीव की करेंसी क्या है? मालदीवियन रुपया। और मालदीव के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Ibrahim Mohamed Solih. Next question है, हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने एतिना होल परियोजना लागत में एक सौ उनासी प्रतिशत वृद्धि को मंजूरी दी है? तो अभी कर्नाटक की कैबिनेट ने येतिना होल परियोजना लागत में एक सौ उनासी प्रतिशत की वृद्धि को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। येतिना होल परियोजना ये क्या है? ये एक पेयजल परियोजना है। इसमें येतिना होल नदी से जल को निकालकर आसपास के क्षेत्र की पेयजल की समस्या को सॉल्व करना है। इसकी लागत में एक सौ उनासी प्रतिशत की वृद्धि को मंजूरी दी गई। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने नौकरियों के लिए नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कौशल पोर्टल तैयार किया है। कर्नाटक में तीन ट्रांसजेंडर सरकारी स्कूल शिक्षक के रूप में चुने गए। देश में सबसे अधिक स्थापित ग्रिड इंटरैक्टिव अक्षय ऊर्जा क्षमता कर्नाटक में है। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को बेंगलुरु में हरी झंडी दिखाई गई। प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलुरु में केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। कर्नाटक में बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क हैं। ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। कर्नाटक के दो डांस आपको याद रखने हैं, यक्षगण और डोलू कुनीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारत के बाहर गांधीवादी मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए जमुना लाल बजाज पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो अभी लेबनान के डॉक्टर ओगिरत यूनान और डॉक्टर वालिद सलावी को जमुना लाल बजाज पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक तो ये ही है डॉक्टर ओगिरत यूनान और दूसरे हैं डॉक्टर वालिद सलावी। ये दोनों लेबनान के हैं। इनको भारत के बाहर गांधीवादी मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए जमुना लाल बजाज पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अच्छा, आपको पता है 2022 के सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से बारबरा मेटकाफ को सम्मानित किया गया। रतन टाटा को समाज सेवा के लिए सेवा रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कर्नल स्वरूप सिंह को अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब मिला है।
रॉक्सी कोल ने 2022 देवेंद्र लाल मेमोरियल मेडल प्राप्त किया और संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी पुरस्कार एंजेला मॉर्कल ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चुनाव आयोग ने टीआरएस का नाम बदलकर क्या करने का प्रस्ताव स्वीकार लिया है? तो टीआरएस तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर हैं के चंद्रशेखर राव, इनकी पार्टी है तेलंगाना राष्ट्र समिति यानी कि टीआरएस। इसका नाम बदल के अब भारत राष्ट्र समिति यानी कि बीआरएस करने का प्रस्ताव चुनाव आयोग ने स्वीकार कर लिया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने चेन्नई मेट्रो रेल नेटवर्क के विस्तार के लिए 780 मिलियन डॉलर ऋण को मंजूरी दी? तो अभी एडीबी ने चेन्नई मेट्रो रेल नेटवर्क के विस्तार के लिए 780 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1966 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? फिलीपींस में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मसात्सुगु असकवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एनएमसीजी यानी कि national mission for clean Ganga के अधिकार प्राप्त टास्क फोर्स की दसवीं बैठक की अध्यक्षता की है? तो हमारे जल शक्ति मंत्री हैं गजेंद्र सिंह शेखावत। इन्होंने अभी एनएमसीजी के अधिकार प्राप्त टास्क फोर्स की दसवीं बैठक की अध्यक्षता की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में आर्टन कैपिटल द्वारा जारी दुनिया के सबसे मजबूत पासपोर्ट की सूची में कौन शीर्ष पर रहा? तो आर्टन कैपिटल ने अभी दुनिया के सबसे मजबूत पासपोर्ट की लिस्ट जारी की, इसमें यूएई टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। मैंने आपको बताया था यूएई फर्स्ट पे है, जर्मनी सेकंड पे है, स्वीडन थर्ड पे है और फिनलैंड फोर्थ पे है। अच्छा, इस लिस्ट में इंडिया कौन से नंबर पे था? तो इस लिस्ट में इंडिया सतासीवीं नंबर पे है। जब भी मैं आपसे कोई क्वेश्चन पूछता हूं उसके बारे में आप डिटेल में लिखा करो। क्वेश्चन के बारे में जितना भी आपको पता है और उस क्वेश्चन से रिलेटेड जितना भी आपको पता है सब आपको लिखना है। क्वेश्चन पूछने का पर्पज सिर्फ इतना है कि आपके माइंड में उस क्वेश्चन से रिलेटेड जितनी भी चीजें आ रही हैं आप उनको लिख दो, और यकीन मानना अगर आपने एक बार लिख दिया तो फिर आप कभी भूलोगे नहीं। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक किसने बनाया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं।
अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.